Would you like to be the Baiko of Coco?
मशहूर एक्ट्रेस और Bigg Boss OTT की विजेता Divya Agarwal ने अपने जन्मदिन पर बिजनेसमैन Apurva Padgaonkar संग सगाई कर ली। इस बात की जानकारी खुद Divya Agarwal ने अपने इंस्टाग्राम पर रोमांटिक तस्वीरें साझा करके दी है। फोटोज में दोनों के चेहरे पर खुशी देखने लायक थी। Divya Agarwal ने अपूर्वा द्वारा पहनाई गई अंगूठी की फोटो भी साझा की है। साथ ही कैप्शन में लिखा कि अब मैं कभी भी अकेली नहीं चलूंगी। हालांकि Divya Agarwal अपनी इस पोस्ट के बाद ट्रोलर्स के निशाने पर आ गईं। कुछ यूजर्स ने जहां वरुण सूद को Divya Agarwal के लिए बेस्ट बताया, तो वहीं कुछ यूजर्स ने बिजनेसमैन संग सगाई के लिए एक्ट्रेस पर निशाना साधा। तो चलिए एक नज़र डालते हैं Divya Agarwal की इन फोटोज़ पर। Divya Agarwal ने बिजनेसमैन Apurva Padgaonkar को अपने जीवन साथी चुना। खास बात तो यह है कि उन्होंने बर्थडे पार्टी के बीच ही एक्ट्रेस को अंगूठी भी पहनाई। Divya Agarwal ने अपने इंस्टाग्राम पर अपूर्वा के साथ फोटो साझा कर रिलेशनशिप की जानकारी दी। एक्ट्रेस ने लिखा, क्या मैं कभी मुस्कुराना बंद करूंगी? बिल्कुल नहीं। जिंदगी और चमकदार हो गई और यह सफ़र साझा करने के लिए मुझे एक सही इंसान भी मिल गया है। इनका हैशटैग बाइको इस बात का वादा है। इस खास दिन के लिए मैं कभी भी अकेले नहीं चलूंगी। Divya Agarwal और Apurva Padgaonkar पार्टी में सबके सामने जमकर रोमांटिक भी हुए। एक तस्वीर में अपूर्वा एक्ट्रेस के माथे पर किस करते हुए दिखाई दिए। Divya Agarwal ने अपूर्वा द्वारा पहनाई गई रिंग भी फ्लॉन्ट की। फोटोज में एक्ट्रेस के चेहरे पर एक्साइटमेंट और खुशी देखने लायक रही। उनकी यह तस्वीरें देखते ही देखते वायरल भी हो गई। बता दें कि इस पोस्ट को लेकर Divya Agarwal ट्रोल्स के निशाने पर भी आ गई हैं। एक यूजर ने Divya को ताना मारते हुए लिखा, तुम कभी भी अकेली नहीं चली हो, तुम बस इंसान बदले हैं चलते वक्त। वहीं एक ने लिखा, देखते हैं ये सपना कहाँ तक पूरा होता है। वहीं एक ने लिखा, पाँच साल से ज़्यादा नहीं चलेगा, इस कमेंट को मार्क कर लो। वहीं एक ने लिखा, छः मार्च को ब्रेकअप किया था ना और छः दिसंबर को एंगेजमेंट। वहीं एक ने लिखा, कोई बात नहीं, इसको अगले साल किसी और के साथ देखेंगे, ड्रामेबाज धोखेबाज। वहीं एक ने लिखा, भाई साहब लड़की लोग कितनी जल्दी रंग बदलती है। तो वहीं एक दूसरे यूजर ने उन्हें लेडी रणबीर कपूर तक कहा। Divya Agarwal ने Apurva Padgaonkar से पहले एक्ट्रेस वरुण सूद को डेट किया था। दोनों एक साथ सीरीज में भी नजर आए थे। Divya और वरुण के ब्रेकअप से फैंस को काफ़ी झटका लगा था। Divya Agarwal ने Bigg Boss ग्यारह का हिस्सा रह चुके प्रियांक शर्मा को भी डेट किया था। दोनों की मुलाकात स्प्लिट विला में हुई थी। हालांकि उनका रिलेशनशिप ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाया था। Divya Agarwal के इस एंगेजमेंट पर आपको क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।
I want, please, mom. I'm not done, I'm not done, I'm not done. क्या आपको चलेगा और एक लड़का आपके लाइफ में, आपका एक छोटा सा लड़का और एक बेटा मिलेगा आपको, क्या वो भी चलेगा आपको?